एक और बार फिर से दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने ही चैनल 100% Selection में स्वागत है। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आपका हक बनता है कि इस वीडियो को पूरा देखें और उन सारे क्वेश्चंस को नोट करते चलें ताकि एग्जाम से आने से पहले पहले तक वो सारे क्वेश्चंस सिमट जाए जो फाइव फाइव Marks में पूछे जाते हैं, है ना। ज़्यादा बात नहीं करूंगा और ज़्यादा लंबा चौड़ा टाइम आपका नहीं लूँगा। 10 से 12 मिनट या 7 से 8 मिनट इस वीडियो को मैं ख़त्म कर दूंगा, है ना। और आप इस क्वेश्चंस को सीख जाएंगे, समझ जाएंगे किस तरीके से किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए दोस्त ज़्यादा बात नहीं करते हुए फटाफट अंदाज में चलते हैं क्वेश्चंस की ओर। क्वेश्चंस दिया हुआ है y is equals to, y is equals to cos x, y is equals to cos x, इसकी पावर cos x, इसकी power cos x dash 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 infinite तक जा रहा है। कहाँ तक जा रहा है? इनफाइनाइट तक जा रहा है। सबसे पहले दोस्तों सबसे पहला स्टेप क्या होगा कि cos x यानी यहाँ से लेके यहाँ तक को हमें y मान लेना है, ठीक है। तो y माना, यहाँ पर माना cos की पावर x, इसकी पावर cos x, इसकी power cos x dash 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 infinite is equals to y। y मान लिया आपने। अब हो जाएगा आपका y is equals to cos x, cos x इसकी पावर आपकी y हो जाएगी। यहाँ तक क्लियर। अब दोस्तों ध्यान आप ये देंगे बोथ साइड लॉग लेने पर, बिना लॉग लिए हुए वाला क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो both side, both side taking the log, the log, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका log y is equals to log y is equals to log cos x की पावर y, ठीक है। अब दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स ध्यान ये देंगे इसका हमें अवकलन करना है, किसके सापेक्ष में, y के साप-, x के सापेक्ष में इसका अब हम अवकलन करेंगे। तो differentiate with respect to y x, differentiate with respect to x, क्योंकि यहाँ पर cos के पास में x रखा हुआ है ना, तो इसी के सापेक्ष में हमें अवकलन नहीं। उससे पहले दोस्तों एक स्टेप और करेंगे। यहाँ पर, यहाँ पर मैं इसको रफ करता हूँ और एक स्टेप और करेंगे। स्टेप क्या है? स्टेप यह है कि यहाँ पर log y is equals to log m की पावर n, n log m होता है, तो y शुरू में आ जाएगा, log cos x, log cos x हमारा यहाँ पर बचेगा, ठीक है। उसके बाद में एक सभी स्टूडेंट्स को एक बात ध्यान जरूर रखनी है, बात यह है यहाँ पर आप आईलेट का यूज़ करेंगे। आईलेट का, सर ये आईलेट होता क्या है एक दफ़े बता दीजिएगा। आईलेट, यहाँ पर आईलेट का मतलब होता है इनवर्स, लॉगरिथम, एल्जेब्रिक फंक्शन और यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री और एक्सपोनेंशियल फंक्शन। तो दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर देख रहे हैं लॉगरिथम जो फंक्शन है, यानी ये वाले, इस ये वाले फंक्शन जो है, इसको आप पहले रखेंगे एल्जेब्रिक से, क्योंकि एल्जेब्रिक से पहले आ रहा है ना लॉगरिथम, तो इसको पहले रखेंगे और y को, y को बाद में, चूंकि ये y जो है वो एल्जेब्रिक फंक्शन है, इसको बाद में रखेंगे हम, ठीक है। एक स्टेप और, log y is equals to log cos x into y, ठीक है। अब यहाँ पर आप डिफरेंशियल करेंगे x के सापेक्ष में, तो differentiate with respect to x, x के सापेक्ष में अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा ये one upon y d y by d x is equals to, ठीक है। अब दोस्तों आप इस पूरे फंक्शन को यानी log cos x को मानिए u और इसको मानिए v, इंटू वाले फंक्शन इंटू में रखे हुए हैं फंक्शन, तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा आपका, ठीक है। ये शुरू में रखा जाता है, यानी इस u को रखते हैं शुरू में log cos x और इसका डिफरेंशियल करेंगे किसके सापेक्ष में, x के सापेक्ष में, हो जाएगा d y by d x minus, अब रखेंगे y को, है ना, जिसका डिफरेंशियल किया अभी उसको y को रखेंगे, और जो शुरू में रखा हुआ था अब इसका डिफरेंशियल करेंगे, यानी चलो यहाँ पर डिफरेंशियल यहाँ पर लिख ही देते हैं, d by d x log cos x, log cos x, log cos x, ठीक है। यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स क्लियर है ना? बिल्कुल सर। उसके बाद में one upon y d y by d x is equals to log cos x d y by d x minus, अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि log cos x, आप इसको देखिएगा, इसको, इसको आप थोड़ी देर के लिए x मान लीजिएगा cos x को, तो log x का होता है वन अपॉन x, तो वन अपॉन cos x हो जाएगा यहाँ पर, y तो है ही, y को इसको यहाँ पर लिखो, इसका हो जाएगा वन अपॉन cos x, ठीक है। और जिसको मानते हैं उसका डिफरेंशिएट, उसका अवकलन एक और बार करते हैं, तो cos x का हो जाएगा क्या, माइनस साइन एक्स, तो इंटू माइनस साइन एक्स हो जाएगा। यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स क्लियर है ना सर? बिल्कुल, यहाँ तक हमें कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि cos x का डिफरेंशिएट माइनस साइन एक्स होता है, ठीक है। उसके बाद में one upon y d y by d x is equals to, is equals to यहाँ पर आपका log cos x d y by d x, ये वाला माइनस इस वाले माइनस को प्लस कर देगा, है ना, नहीं दोस्तों एक गलती हम यहाँ पर कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर हमने एक गलती कर रहे हैं, लॉग चूंकि ये मल्टीप्लाई में रखे हुए हैं ना, ये फंक्शन u और v मल्टीप्लाई में रखे हुए हैं, तो ये वाला जो होगा ना ये प्लस में होता है, उसमें वो माइनस में तब होता है जब u अपॉन v होता है, यानी फंक्शन जो होते हैं वो डिवाइड में होते हैं तब माइनस में लेते हैं हम, यहाँ पर हमें प्लस में ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अब ये वाला जो माइनस है, ये वाला जो माइनस है इस वाले प्लस को, इस वाले प्लस को माइनस कर देगा, प्लस है ना उसमें क्या है फॉर्मूले में प्लस आता है, तो ये वाला माइनस इस वाले प्लस को माइनस कर देगा। अब ये हो जाएगा हमारा साइन अपॉन कॉस एक्स, क्या हो जाएगा टेन एक्स हो जाएगा, तो वाई टेन एक्स हो जाएगा। यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स क्लियर है ना? बिल्कुल सर। उसके बाद में दोस्तों इस वाले फंक्शन को जैसे ही आप उठा करके इसके पास लेकर आएंगे, इसके पास देखते हैं क्या होता है, तो ये हो जाएगा one upon y d y by d x, क्योंकि ये प्लस का है ना, इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, minus log cos x d y by d x is equals to, यहाँ पर माइनस टेन एक्स बचेगा केवल, माइनस टेन एक्स बचेगा केवल, ठीक है। अब d y by d x यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, बाहर निकाल लो कॉमन इसको। जैसे आप यहाँ से इसको बाहर निकालेंगे d y by d x को, ब्रैकेट में बचेगा आपका क्या, one upon y minus log cos x, log cos x बचेगा, ब्रैकेट कर देंगे आप close, is equals to, is equals to आ जाएगा यहाँ पर आपका माइनस के वाई टेन एक्स। यहाँ तक सभी स्टूडेंट्स क्लियर है ना? बिल्कुल सर। उसके बाद में क्या करेंगे, इस y की मल्टीप्लाई आप इसमें कर दो लॉग कॉस एक्स में और माइनस वन अपॉन वाई, ठीक है। तो ये हो जाएगा d y by d x bracket के अंदर वन माइनस के वाई लॉग कॉस एक्स और डिवाइड में हमारा y आ जाएगा और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे इज इक्वल्स टू माइनस के वाई टेन एक्स आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है ना दोस्त। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो अपॉन में रखा हुआ है y इधर चला जाएगा, इधर आपका है ना, तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा और y पहले से ही है तो y स्क्वायर हो जाएगा। साइड में यहाँ पर इसको मैं करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो d y by d x है और one minus y log cos x, one minus y log cos x, cos x, ठीक है। इसको ब्रैकेट में कीजिएगा, इज इक्वल्स टू जो अपॉन में y था ना y, वो राइट साइड जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यानी माइनस के y square tan x, tan x हो जाएगा। अब ये वाला पूरा फंक्शन इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो d y by d x is equals to minus के y square Tan x upon one minus y log cos x, one minus y log cos x. बस दोस्तों अब ये इससे आगे सॉल्व नहीं होने वाला, इसको आप यहीं पर छोड़ सकते हैं। मैं आशा करता हूँ दोस्तों ये, ये वाला क्वेश्चन भी आपको बहुत इजीली, बहुत इजी वे में मैं आपको समझा पाया हूँ, है ना। अगर ये क्वेश्चन समझ आया है तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिए हम लिंक दे देंगे आपको, और WhatsApp group का भी, वहाँ से आप दोनों ग्रुप को, को ज्वाइन कर सकते हैं, है ना। तो इस वीडियो को दोस्तों हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिएगा students, God bless you, love you and take care.